बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद वसीम और हम डिस्कस कर रहे थे एक्सरसाइज 1.4। और जैसे कि हमने, अ, टाइप 2 जो है वो इसकी स्टार्ट की हुई थी और टाइप 2 के अंदर हमने, अ, पहले इसका क्वेश्चन नंबर 5 भी किया था। आज हम इसी का एक, इसी टाइप का एक और क्वेश्चन कर लेते हैं। अ, क्वेश्चन नंबर 8 है, इसको हमने सॉल्व करना है। और टाइप 2 में हम क्या कहते थे, हम ये कहते थे कि सारी जो वैल्यू है वो स्क्वायर रूट के अंदर होगी और इसमें जो हमारा पहला स्टेप होगा स्क्वायर रूट को कैंसिल करने के लिए हमने स्क्वायर ले लेना है। तो ये क्वेश्चन नंबर 8 है, under root four a plus x minus under root a minus x is equal to a है। तो इसमें हमें क्या करना है, स्क्वायर ले लेना है डायरेक्ट स्क्वायर रूट कैंसिल करने के लिए। तो जब हम स्क्वायर लेंगे फोर ए प्लस एक्स और minus under root a minus x, ये हमने यहाँ पे भी स्क्वायर ले लिया और द राइट साइड है अंडर रूट ए और इसका भी क्या हो गया स्क्वायर। अब लेफ्ट साइड पे तो हो गया फॉर्मूला, इसे हमने फॉर्मूला ओपन करना है। कौन सा फॉर्मूला ओपन हो गया, ये फॉर्मूला है a minus b whole square is equal to a square plus b square minus two a b. ये हमने यहाँ पे फॉर्मूला जो है वो ओपन करना है। तो अब ये जो under root four a plus x ये ए है, under root a minus x ये क्या है, बी है। तो मैं इसे इस फॉर्मूले से जो वो ओपन कर लेता हूँ। फोर ए प्लस एक्स ये ए का स्क्वायर और प्लस ये हो गया जी बी का स्क्वायर। तो आगे क्या आना चाहिए, माइनस टू ए बी, तो माइनस टू ए बी और ए की जगह है फोर ए प्लस एक्स और बी की जगह है ए माइनस एक्स। और राइट साइड पे देखें स्क्वायर स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे ए बच जाएगा। अब इनके भी स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएंगे, तो ये हो गया four a plus x plus इसका भी स्क्वायर स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा, ये आ जाएगा ए माइनस एक्स और माइनस टू। अब ये दोनों जो हैं वो स्क्वायर रूट वैल्यूज मल्टीप्लाई हो रही हैं, तो इन दोनों को हम मल्टीप्लाई जो है वो करवा सकते हैं। अब देखिए फोर ए को जब हम ए से मल्टीप्लाई करवाएंगे तो ये हो जाएगा फोर ए का स्क्वायर आ जाएगा। अब इसी तरह फोर ए को माइनस एक्स से मल्टीप्लाई करवाएंगे तो माइनस फोर ए एक्स आ जाएगा। अब एक्स को ए से करेंगे तो प्लस ए एक्स आ जाएगा। अब एक्स को माइनस एक्स से करेंगे तो minus x square is equal to a आ जाएगा। अब यहाँ पे देखिए प्लस का एक्स माइनस का एक्स ये क्या हो गया, आपस में कैंसिल हो गए, तो बाकी रह गया फोर ए प्लस ए, ये आ जाएगा फाइव ए और minus two under root, under root के अंदर हमारे पास ये आ गई वैल्यू ये आ गई जी four a square minus four a x और प्लस का ए एक्स, तो माइनस का यहाँ पे थ्री ए एक्स रह गया, और इसी तरह minus x square is equal to a. अब कुछ वैल्यू स्क्वायर रूट के अंदर है, कुछ वैल्यू स्क्वायर रूट के बाहर है, तो फिर हम क्या करते थे, हम ये करते थे स्क्वायर रूट वाली वैल्यू अलग कर लेते थे, विदाउट स्क्वायर रूट वाली वैल्यू अलग कर लेते थे। तो इस ए को मैं लेफ्ट साइड पे ले आता हूँ और अंडर रूट वाली वैल्यू को मैं राइट साइड पे लेके जाता हूँ। तो ये आ जाएगा फाइव ए माइनस ए, ये माइनस का अंडर रूट है, इधर आके हो जाएगा प्लस टू अंडर रूट, ये हो जाएगी, अ, plus four a square minus three a x और माइनस एक्स स्क्वायर आ जाएगा। तो फा-, फाइव ए में से ए माइनस किया तो ये हमारे पास आ गया फोर ए और ये आ गया टू अंडर रूट, ये वाली वैल्यू वैसे आ जाएगी four a square minus three a x minus x square. अब फिर हमें क्या करना है, फिर वही हमें स्क्वायर रूट कैंसिल करने के लिए स्क्वायर लेना है, तो taking square on both side, तो ये इधर फोर ए का भी हम दोबारा स्क्वायर ले लेंगे और ये two under root four a square minus three a x और माइनस एक्स स्क्वायर, इसका भी हमने क्या किया, स्क्वायर ले लिया। अब फोर ए का स्क्वायर क्या हो गया, ये तो हो गया sixteen a square is equal to four, two का स्क्वायर क्या हो गया, ये फोर, और इसका स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा, तो ये हो जाएगा four a square minus three a x और माइनस एक्स स्क्वायर। तो ये आ गया फोर, सिक्सटीन ए स्क्वायर। अब इस फोर को मैं क्या करूँगा, अंदर मल्टीप्लाई करवा दूंगा, तो ये फोर फोर से क्या हो गया यहाँ पे, ये आ गया जी सिक्सटीन ए स्क्वायर, और फोर को आप थ्री एक्स से मल्-, थ्री ए एक्स से मल्टीप्लाई करवाएंगे तो माइनस ट्वेल्व ए एक्स आ जाएगा, और फोर को एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करवाएंगे माइनस फोर एक्स स्क्वायर आ जाएगा। तो स्क्वायर रूट, स्क्वायर भी ले लिया मैंने, अ, स्क्वायर रूट कैंसिल हो गया, जो बाहर फोर था उसे हमने मल्टीप्लाई भी करवा दी। उसके बाद हमने क्या करना है, सारी वैल्यू को हम लेफ्ट साइड पे ले आएंगे ताकि इन्हें हम प्लस माइनस करके एक स्टैंडर्ड इक्वेशन बना लें। तो मैं सारी राइट साइड वाली जो वैल्यू है लेफ्ट साइड पे ले आता हूँ। ये प्लस सिक्सटीन ए स्क्वायर इधर आके माइनस सिक्सटीन ए स्क्वायर आ गई, ये माइनस ट्वेल्व ए एक्स है इधर आके प्लस ट्वेल्व ए एक्स आ जाएगा, ये माइनस का, अ, फोर एक्स स्क्वायर इधर आके plus four x square is equal to zero हो जाएगा। तो अब यहाँ पे देखें सिक्सटीन ए स्क्वायर प्लस और माइनस कैंसिल हो गए, तो बाकी आपके पास रह गया ट्वेल्व ए एक्स और plus four x square is equal to zero. अब इन दोनों में ट्वेल्व ए एक्स और फोर एक्स स्क्वायर में से फोर एक्स जो है वो कॉमन आ रहा है, तो फोर एक्स आप कॉमन ले लें, तो यहाँ पे रह गया बाकी थ्री ए प्लस x रह गया इज इक्वल टू ज़ीरो। अब ये दो अलग फैक्टर बन गए, four x three a plus x, इन दोनों को हम अलग अलग कर लेंगे, दोनों क्योंकि प्रोडक्ट ज़ीरो के इक्वल है, तो ये फोर एक्स ये ज़ीरो के इक्वल, तो x is equal to zero over four. और इसी तरह ये हो गया three a plus x is equal to zero, हमें एक्स फाइंड करना है तो थ्री ए इधर आके हो जाएगा माइनस थ्री ए, तो एक्स की हमारे पास एक वैल्यू आ गई थ्री ए, एक वैल्यू माइनस थ्री ए, और ये ज़ीरो बाय फोर ये क्या होता है, ये ज़ीरो ही होता है। तो x की एक वैल्यू तो हमारे पास आ गई ज़ीरो और दूसरी आ गई x is equal to minus three a. तो अब हमें क्योंकि चेकिंग भी करनी होती है, तो चेकिंग करने के लिए हम क्या करते होते हैं, जो ओरिजिन हमारे पास आंसर आया वो हम इस इक्वेशन के अंदर पुट करेंगे। अगर सेटिस्फाई कर गया इक्वेशन को तो ये सोल्यूशन सेट होगा, अदरवाइज नहीं होगा। तो मैं यहाँ पे जो है वो चेकिंग भी इसकी, इसकी चेकिंग कर लेता हूँ। पहले मैं for x is equal to zero करता हूँ, तो वो जो इक्वेशन थी, आ, मैं इक्वेशन जो है वो यहाँ पे लिख देता हूँ, क्वेश्चन लिख देता हूँ यहाँ पे, उसके अंदर हमने पुट करना है four a plus x minus under root a minus x under is equal to under root a. तो x की जगह मैंने ज़ीरो पुट करना है और लेफ्ट साइड और राइट साइड के अगर आंसर सेम आ गया तब मैं कहूँगा x is equal to zero जो है वो हमारा सोल्यूशन सेट है, अदरवाइज नहीं। तो अब मैं इसके अंदर जो पुट करता हूँ x की जगह ज़ीरो, x की जगह ज़ीरो, तो ये फोर ए वैसे आ जाएगा, x की जगह ज़ीरो हो गया माइनस ए, और इसकी जगह हम क्या पुट कर देंगे, ये ज़ीरो, अंडर रूट ए आ गया। अब यहाँ पे, अ, बच गया हमारे पास अंडर रूट फोर ए और minus under root a is equal to under root a. अब फोर है, फोर का हम स्क्वायर रूट जो है वो ले सकते हैं, तो ये क्या आ जाएगा two under root a minus under root a is equal to under root a. अब ये है two under root a minus का वन अंडर रूट ए, तो बाकी अंडर रूट क्या बच गया, ये अंडर रूट ए रह गया is equal to under root a. अब ये जो है वो सेटिस्फाई कर रहा है, तो अब दूसरी वैल्यू मैं पुट करके चेक करता हूँ ये भी सेटिस्फाई होता है या नहीं होता, x is equal to minus three a. तो अब मैं ये पुट कर देता हूँ उसी इक्वेशन के अंदर, तो put, put x is equal to minus three a. अब ये मैं जो है वो इक्वेशन के अंदर x की जगह जो है वो मैं पुट कर दूंगा।
ये आ गया फोर ए, वैसे आ गया फोर ए, एक्स की जगह माइनस थ्री ए पुट कर देंगे माइनस इन टू, यह है a minus x, a minus into x की जगह माइनस थ्री ए पुट करेंगे is equal to under root a आना चाहिए। तो फोर ए में से ए थ्री ए माइनस किया ये तो रह गया ए माइनस अंडर रूट, और यहाँ पे ए और माइनस माइनस हो जाएगा plus three a is equal to under root a आना चाहिए। तो ये अंडर रूट ए है, इसका स्क्वायर रूट नहीं ले सकते आप, ये अंडर रूट ए ही रहेगा माइनस अंडर रूट, और ये हो जाएगा four a is equal to under root a. तो अंडर रूट ए, फोर का स्क्वायर रूट आप ले सकते हैं, वो आ जाएगा two, two under root a is equal to under root a. यहाँ पे हमने फोर ए था, फोर का तो स्क्वायर रूट ले लिया, टू आ गया, लेकिन ए का अंडर रूट नहीं आता, वो वैसे रहेगा। हाँ जी, अब है प्लस का वन अंडर रूट ए और माइनस का टू अंडर रूट ए, तो बाकी माइनस का एक अंडर रूट ए रह जाएगा, तो ये आ जाएगा माइनस अंडर रूट ए जो कि इक्वल नहीं है अंडर रूट ए के। लेफ्ट साइड पे आंसर है positive under root, left side पे हमारे पास नेगेटिव अंडर रूट ए और राइट साइड पे क्या आ गया पॉजिटिव अंडर रूट ए। यानी ये जो x is equal to minus three है ये इस इक्वेशन को सेटिस्फाई नहीं कर रहा, तो ये हमारा एक्सट्रोनियस सोल्यूशन होगा। तो एक्चुअल हमारा जो सोल्यूशन सेट है वो क्या है, वो जीरो है, ये सेटिस्फाई इसने कर लिया था। तो ये हम इसका जो है वो आंसर लिख लेंगे, सोल्यूशन सेट हमारे पास आ जाएगा जी जीरो। तो उसका हमने क्या करना है, उसको हम लिख लेंगे minus three a is extraneous solution. X is equal to minus a जो है वो एक्सट्रोनियस सोल्यूशन है। एक्सट्रोनियस सोल्यूशन क्या होता है, वो सोल्यूशन जो किसी और जो ओरिजिनल इक्वेशन को सेटिस्फाई नहीं करता। तो हमारा सोल्यूशन सेट जो है वो जीरो ही होगा।